Good morning class seventh. आज अपन हिस्ट्री का चैप्टर टू पढ़ेंगे, न्यू किंग्स एंड किंगडम्स। ठीक है। Many new many new dynasties emerged after the seventeenth century. Map one shows the major ruling dynasties in different parts of the subcontinent between the seventh and twelfth centuries. ये मैप देखते हैं हम। बहुत सारी न्यू डायनेस्टीज इमर्ज हो गई थी सेवनटीन सेंचुरी के बाद में, जो आपको मैप वन में शो हो रहा है। ठीक है, चोलास है, पांड्यास है, राष्ट्रकूटास है, है ना, परमार्स हैं, इन सब के बारे में अपन पढ़ते हैं आगे। ठीक है, the emergence of new dynasties. By the seventeen century there was a big landlords और warriors chiefs in different regions of the subcontinent. Existing kings of, uh, often acknowledged, acknowledged there was a their subordinates or samantas. They were expected to bring gifts for their kings or over, uh, overlords, be presented their courts and provide them to military support. At Samantas gained power and wealth, they declared themselves to be Mahasamanta, Mahamandeshwara, Mahamandesh, uh, Mahamandel the great lord of a circle or region, and so on. Sometimes they asserted their independence, their overlords. One such instance was the Rashtrakutas in the Deccan. Initially, they were subordinate to the Chalukyas of Karnataka. In the mid-8th century, Dantidurga uh, a Rashtrakuta chief overthrew a Chola, uh, Chalukyas uh, overlord and performed a ritual called Hiranyagarbha, literally the golden warmth. When this ritual was performed with the help of Brahmans, it was thought to lead rebirth of the sacrificer as a Kshatriya and he wa-, uh, and he was not one by birth. इसका मतलब ये होता है कि जो लैंडलॉर्ड्स थे, जो वॉर थे, वो चीफ को सामंत के नाम से जाना जाता है। जो लैंडलॉर्ड्स और चीफ, चीफ्स होते हैं उनको सामंत के नाम से जाना जाता है। सामंत किंग को गिफ्ट देते थे, मिलिट्री, मिलिट्री लेकर और मिलिट्री लेकर जाते थे और किंग को प्रोवाइड करेंगे। पावरफुल, बहुत पावरफुल होते थे ये, तो खुद को महामंडे, महामंडेश, मंडलेश्वरा समझते थे। मतलब इनको ऐसा लगता था कि हम ही बहुत पावरफुल और ये किंग से इंडिपेंडेंट हो जाते थे। किंग से क्या हो जाते थे, आज़ाद हो जाते थे और खुद को क्या समझते थे, बहुत पावरफुल समझते थे, महासामंत समझते थे और किंग से बिल्कुल इंडिपेंडेंट हो जाते थे। सामंत जब बहुत पावरफुल हुआ करते थे तो किंग से उन्हें खुद को अलग करके इन्हें खुद का ही एक अलग पूरा शासन बना लिया।
जो राष्ट्रकूटास थे, जो डेक्कन के थे, चोलाक्यास के अंडर में रहते थे ये। एटीन सेंचुरी में दंती दुर्ग करके राष्ट्रकूटा का चीफ था, जिसने एक रिचुअल परफॉर्म करा था द गोल्डन वॉर्म्स इसका मतलब होता है सोने की कोख से पैदा होना। ठीक है? मतलब ये हिरण्य गर्भ मतलब करते थे when it's इसका मतलब होता है सोने की कोख से पैदा होना। With the help of Brahmans मतलब इनका ऐसा रहता था कि जो क्षत्रिय नहीं होते थे और जो दूसरे रहते थे ना मतलब उनको ये दंती दुर्ग करके यज्ञ करवाते थे कि मतलब उसको उसको उस हवन में बिठाते थे, उस यज्ञ में बिठाते थे और मतलब उसको रीबर्थ बोलते थे कि ये मतलब सोने की कोख से पैदा हो मतलब अगर ये राजा और उनके बेटे नहीं है तो ये यज्ञ में दंती दुर्ग जो यज्ञ करवाते हैं, ये परफॉर्म करते थे ब्राह्मण नॉन के इससे क्या होगा, इन मतलब रीबर्थ इससे माने जाएँगे और इससे ये रीबर्थ माने जाएँगे और ये गोल्डन वो माने जाएँगे मतलब कि ये सोने की कोख से पैदा हुए हैं, इसीलिए ये दंती दुर्ग हाँ हवन करवाते थे। हिरण्य गर्भ जिसे बोला जाता है, एक रिचुअल परफॉर्म करा जाता था हिरण्य गर्भ। किसकी हेल्प से? ब्राह्मण की हेल्प से रिबर्थ करवाने के लिए the sacrifices as a Kshatriya. Even it's not by birth, जो बर्थ से क्षत्रिय नहीं है उनके लिए ये यज्ञ करवाया जाता था। कदम्ब कदम्ब ये ब्राह्मण छोड़कर क्षत्रिय की तरह काम करने लगे। जो कदम थे ये ब्राह्मण को छोड़कर क्षत्रिय की तरह काम करने लगे। अब अपन देखते हैं administration in the kingdoms. Many of this new kings adopted high sounding titles such as Maharaja, Adhiraja, great king, overlord. इस तरीके के टाइटल रखते थे, मतलब लोफ्टे से टाइटल रखते थे, खोखले से बिल्कुल, के जो राजा सामंत किसान ब्राह्मण के साथ मतलब जो अपनी पावर शेयर करते थे, क्योंकि ये सब बहुत स्ट्रॉन्ग थे तो इन्हें ऐसा लगता था कि सब हम खुद ही कर लेंगे और अपने ऐसे लोफ्टी से टाइटल रखते थे। In each of this states resources were obtained from the products that is peasant, मतलब पीजेंट्स मतलब होता है किसान, cattle keepers, artisans who were often persuaded or compelled and surrendered part of what they produced. Sometimes these were claimed as rent due to landlord and asserted the owner of the land. Revenue was collected from traders, मतलब ये रेवेन्यू कलेक्ट करते थे, टैक्स लेते थे किसान से, कैटल से, सोनार से, लोहार से, है ना, या तो उनको ज़मीन दे दे या टैक्स दे दे या जो भी उगाते थे मतलब उनको पैसे दे दे, किसी किसी भी चीज़ के बदले पैसे नहीं हो तो ये आ, मतलब जो लोहार है वो लोहारी का काम करता है वो दे दे, किसान उनकी ज़मीन दे दे, क्योंकि ये सब राजा का लैंड था और उस पर ये सब काम करते थे, है ना, ये रिसोर्सेज करते थे अपना प्रोड्यूस करते थे, तो या तो उनको ये दे दे या फिर उनको ये रेंट दे दे। और ये रेवेन्यू कौन कलेक्ट करता था? ट्रेडर्स कलेक्ट करते थे। This resources were used to finance the king establishment as well as the construction. उस उस पैसों से क्या करते थे ये टेम्पल्स बनवाते थे, फोर्ट्स बनवाता था राजा, और जो फाइट वार्स मतलब जो लड़ाइयाँ होती है ना, वो लड़ाइयाँ करने में जो पैसे लगते हैं ना, और जो बहुत सारे पैसे लगते हैं, बहुत पावर भी लगता है उसमें ये लड़ाइयों में पैसे खर्च करते थे मतलब फाइट्स करवाते थे। And from plunder as a trade routes बहुत बड़े बड़े मतलब फाइट्स कराते थे। तो functionaries functionaries for collecting revenue revenue collect करते थे and generally recruited in influential families मतलब बड़ी फैमिलीज़ वाले जो अच्छी फैमिली रिच फैमिलीज़ वाले होते थे, ये कलेक्ट करते थे रेवेन्यू कलेक्ट करते थे। And the position were often hereditary hereditary मतलब क्या होता है कि ये बाप है तो इसका बच्चा देगा, उसके बाद में इसका बच्चा देगा, इसको हेरिडिटरी बोलते हैं। In many cases close relatives of the king held this position ठीक है, अब अपन पढ़ते हैं प्रशस्तीस एंड लैंड ग्रांट्स प्रशस्तीस मतलब क्या होता है? प्रशंसा। Prashastis contains detail that may not be literally true, but they tell us how rulers wanted to depict themselves as valiant, victorious warriors. For example, these were composed by learned Brahmans who occasionally helped in the administration. मतलब इस ये इसमें क्या रहता था कि कुछ डिटेल्स ट्रू नहीं होती थी, ये प्रशस्तिस लिखते थे। प्रशस्तिस कौन लिखते थे? ब्राह्मण लिखते थे। किंग को रिवार्ड देते थे मतलब ब्राह्मण को, और लैंड दे देते थे कॉपर प्लेट में ब्राह्मण के लिए ये लिखवाते थे, क्योंकि ब्राह्मण इतने होशियार थे ना कि अपनी जो भी इनकी तारीफ़ें होती थी ना, वो ये कॉपर प्लेट में लिखवाते थे कि जिससे कल से दूसरा राजा भी आ जाए तो वो ये बात माने कि हमको लैंड मिली है रिवार्ड में मतलब गिफ्ट में ये सब मिली। देखो इस तरीके से कॉपर प्लेट में लिखवाते थे ये। ब्राह्म किंग ऑफन रिवार्डेड किंग जो थे मतलब ये इनको रिवार्ड देते थे ब्राह्मण को, जैसे ग्रांट जैसे लैंड दे देते थे गिफ्ट में, तो ये कॉपर प्लेट्स में रिकॉर्ड करवाते थे कि हमको लैंड मिली है, ऐसा मिला है, मतलब कि आप उनको ऐसा नहीं बोल सकते हो कि हमको नहीं मिला है ना। ट्वेल्थ सेंचुरी में ये बढ़ते हैं अपन, जो ट्वेल्थ मैं आप इसको रीड नहीं कर रही हूँ, आपको हिंदी में समझा रही हूँ कि इसमें क्या लिखा है। ट्वेल्थ सेंचुरी में संस्कृत की एक पोएम मिली है कश्मीर से, ठीक है ना। ट्वेल्थ सेंचुरी में एक संस्कृत की पोएम मिली है कश्मीर से, जो कल्हाना में लिखी गई है, ठीक है, कल्हाना ने लिखी है। इसमें जो है वो रूलर्स की, जो किंग्स के ना काफ़ी बुराई लिखी हुई है, बहुत क्रिटिकल मतलब पॉलिसीज़ लिखी हुई है, डॉक्यूमेंट्स जो भी हैं इसमें मतलब ऐसा लिखा है कि इनकी जो प्रशंसा नहीं की गई है, रूलर्स की बहुत बुराइयां करी गई है, ठीक है, कि ये कोई मतलब बात नहीं सुनते थे और अनलाइक करा है इन्हें राइटर्स और प्रशस्ति में इन्हें क्रिटिकल रूलर्स के रूलर्स के द्वारा इनके इनके लिए बुराई लिखी गई है। आपके लिए बस इतना इंपॉर्टेंट है, तो आप यही समझिए कि जो प्रशस्तिस होती थी, प्रशस्तिस होती थी, सॉरी वो प्रशंसा होता है इसका मतलब, कि जिसमें जो होता था वो डिटेल्स ट्रू नहीं होती थी, और प्रशस्तिस कौन लिखते थे? ब्राह्मण लिखते थे। और ये अपने आप जब किंग इन्हें रिवॉर्ड देते थे तो ये इस तरीके से कॉपर प्लेट में लिखवा लिया करते थे, जिससे दूसरे भी कोई भी आए तो ये उनकी बात माने कि उन्हें कोई ज़मीन मतलब ऐसे ही नहीं मिली, उन्हें किंग ने रिवार्ड दिए। Warfare for wealth, you may have noticed that each of these ruling dynasties was based on specific reason. At the same time, they tried to control other areas, one particularly prized and the city of Kannauj in the Ganga Valley. For centuries, uh, rulers belonging to the Gurjara, Pratihara, Rashtrakuta and Pala dynasties fought over the control of Kannauj. Because there were three parties in the long drawn conflict historians often describe as the three party struggle. Warfare for wealth मतलब क्या होता है? पैसे के लिए लड़ाइयाँ होती थी बहुत सारी, टेम्पल्स लूटे जाते थे, जंग होती थी, क्योंकि टेंपल जो रहते थे ना वो बहुत अमीर हुआ करते थे। टेम्पल्स मतलब बहुत पैसे मिलते थे टेंपल से, तो टेम्पल्स लूट लूटे जाते थे। कन्नौज में, कन्नौज पर बहुत लोगों ने कब्जा कर लिया था उस टाइम। और थ्री पार्टी स्ट्रगल मतलब क्या होता है? तीन पार्टी का स्ट्रगल होना, तीन पार्टी पे स्ट्रगल होना, ठीक है, थ्री पार्टी स्ट्रगल उसे बोलते हैं। इन्हें कन्नौज पे भी कंट्रोल करने की बहुत कोशिश की थी किंग्स ने। रूलर्स जो थे वो डेमोन्स्ट्रेट अपनी पावर दिखाते थे। डेमोन्स्ट्रेट मतलब होता है अपनी पावर दिखाना। रूलर्स क्या करते थे, ट्राई करते थे अपनी बहुत पावर दिखाते थे और अपने मतलब उनके पास जितने बड़े बड़े टेम्पल्स थे ये सब थे, तो उस पर क्या होता था, अटैक होता था। सबसे ज़्यादा सिर्फ और सिर्फ टेंपल लूटे जाते थे क्योंकि टेम्पल्स बहुत ज़्यादा पैसे के होते थे। अब जो ये best known as such rulers of Sultan जो थे महमूद ऑफ गजनी अफगानिस्तान के, ही ruled from 1997 to 1030 and extended control over the parts of Central Asia. He raided the subcontinent almost every year. His targets to his wealthy temples, मतलब ये टेम्पल्स लूटने पे टारगेट बनाते थे, इंक्लूडिंग that the Somnath में गुजरात को भी इनने अपना कब्जा करा था। वेल्थी टेम्पल्स पर अटैक करते थे और इनने पूरा सेंट्रल एशिया भी अपने कंट्रोल में कर लिया था और सारा के सारा पैसा इस, इसने गजनी को बनाने में लगाया। गजनी को बनाने मतलब जो पूरी ये कैपिटल सिटी है ना, splendid to capital city Ghazni, उसको बनाने में इनने सारा पैसा लगाया, टेम्पल्स लूट के, यहाँ तक कि सोमनाथ का, गुजरात में जो सोमनाथ में जो टेंपल है उसको भी इनने बहुत लूटा है और ये गजनी को बनाने में लगा दिया है। और जो गजनी थे उन्होंने अल बुरहानी को बोला था कि इंडिया के बारे में लिखो, ठीक है, तो उन्होंने अरेबिक में लिखा था।
पढ़ देती हूँ मैं आपको। Sultan Muhammad was also interested to finding about more people to conquer and interested to scholar named Al Burhani to write an account of subcontinent. This Arabic work Arabic में लिखो नोन एज किताब उल हिंद। उनने किताब उल हिंद अरेबिक में लिखी थी। Remains an important source of historians, ये एक इंपॉर्टेंट सोर्स है हिस्टोरियंस का। He consulted Sanskrit scholars to prepare this account. इसके लिए other kings who engaged in warfare included the Chamanas, later known as Chauhans, who ruled over the region around Delhi and Ajmer. They attempt to expand their control to the west and the east, where they are opposed by Chalukyas, by the Gujarat and Gandharvas of western Uttar Pradesh. The best known Chahamana rulers was Prithviraj third 1168 से 112 तक, who defeated to Afghan ruler named Sultan Muhammad Ghori in 1191 but lost him very next year in 1192. Arabic में सुल्तान ने लिखी थी, अल बुरानी को कहा था, सुल्तान ने अल बुरानी को कहा था कि अरेबिक अरेबिक वर्क में किताब लिखो। कौन सी किताब लिखो? किताब उल हिंद। अगर आपसे पूछा जाएगा तो आप क्या बोलेंगे कि अल बुरानी ने संस्कृत में संस्कृत से जाने वाले लोगों से कंसल्ट किया था, ठीक है। किसने कंसल्ट करा था? अल बुरानी ने। सुल्तान ने उन्हें किताब लिखने को बोला था अल बुरानी को, ठीक है। अल बुरानी ने अरेबिक वर्क में किताब लिखी थी। कौन सी किताब लिखी थी? किताब उल हिंद लिखी थी, ठीक है। फ्रॉम उदय उदयपुर टू थांजापुर। अब इसमें भी क्या लिखा है कि जो मतलब जैसे ये मोट्रायर थे, ये जो मतलब पहले जो पल्लवा के किंग के अंडर में थे, ठीक है, इनने कांचीपुरम पे पूरा अंडर में कर रखा था। थांजापुर का जो टाउन था, टाउन था तो विजयालय था, इनने वो बनवाया था। राज राजा बहुत पावरफुल थे यहाँ के। 1985 में जो किंग बने थे, इनकी नेवी भी बहुत स्ट्रांग थी। इसमें मतलब यही बता रखा है जो तो successor of Vijayalaya conquered neighbouring regions and kingdom grew size and power. इनकी जो नेवी थी, जो आर्मी थी, वो बहुत स्ट्रॉन्ग थी। तो Pandyan and Pallava territories to the south and north were made part of kingdom. South और नॉर्थ के ये किंगडम मतलब इनके हाथ में था। Rajaraja first considered the most powerful Chola ruler, became king of 985 and expanded control over most of this areas. इन्हें पूरा कंट्रोल कर लिया था आसपास के एरियाज में। Also recognise the administration of the empire. Rajaraja son Rajaraja first continued his policies and even raided the Ganga valley, Sri Lanka and countries of South Asia, developing a navy for this expeditions. ठीक है। Splendid temples and bronze bronze sculpture. Cholas ने गंगा पे भी पूरा कब्जा कर लिया था। टेम्पल टेम्पल्स जो थे वो सेंटर में बना के पूरी इकोनॉमी का इन्होंने पूरा जो मतलब जो लैंड था वो भी देते थे और दान भी बहुत करते थे।
The big temples of Thanjavur and uh, Gangaikonda and Cholapuram built by Rajaraja and Rajendra are architectural and sculpture marvels. Chola temple often become a new settlements when grew around them. These were centers of the craft production. Temples were also endowed by land and rulers well by others. This produced of the land went into maintaining all the specialists who worked at the temple or very often near it. Priests, garland makers, cooks, sweepers, musicians, dance, etc. In other words, temples were not only places to worship, they were in hub of economic, social and cultural life. इनके लिए मतलब जो टेम्पल्स होते थे वहाँ पर सिर्फ मेकर्स ने स्वीपर्स ये नहीं रहते थे, इनके लिए ये एक ऐसी वर्शिप भी थी जहाँ पर इकोनॉमिक, सोशल, कल्चरल लाइफ भी इसमें मतलब ऐड होती थी। Amongst the craft associated with temples, the making bronze images was the most distinctive. Chola bronze images are considered among the finest in the world. ठीक है, चोला जो ब्रोंज थे उनकी फाइन इमेजेस जो थी वो फाइनेस्ट थी पूरे वर्ल्ड में, फाइनेस्ट। ठीक है। While most images were of deities, sometimes images were made of devotees as well. Agriculture and irrigation, इन्होंने सिंचाई पर भी बहुत ध्यान दिया था चोलास ने। ठीक है, सिंचाई पर भी बहुत ध्यान दिया था। कावेरी की वजह से खेती भी बहुत अच्छी होती थी। जो कावेरी नदी थी उसकी वजह से इसमें लिखा है कि खेती भी बहुत अच्छी होती थी। और इनने पुल बांधे थे, पुल भी बनाने पड़े थे ताकि बाढ़ ज़्यादा ना आए, है ना। यही सब इसमें पूरे पैराग्राफ में लिखा है। मैं इसको रीड नहीं कर रही हूँ, उसका मतलब ये नहीं है कि मैं आपको समझा नहीं रही हूँ। इसमें यही लिखा हुआ है कि जो कावेरी नदी थी उससे भी पुल बांधे जाते थे और मतलब उनकी मिट्टी बहुत अच्छी रहती थी और पुल बांधते थे ताकि बाढ़ नहीं आए, और सिंचाई पे भी बहुत ध्यान दिया जाता था। ये देखो इससे। The administration of the empire. Settlements of peasants known as our become prosperous with the spread of irrigation agriculture. Group of such villages formed larger units called Nadu. The village council and the Nadu performed several administrative functions including dispensing justice. Peasant मतलब किसान को कहते हैं पीजेंट, ठीक है। इनकी जो पूरी यूनिट होती है वो मिलकर नेडू बनते थे, मतलब उन्हें नेडू बोला जाता था। वेलाला कास्ट में कंट्रोल करते थे और नेडू जो होते थे वो पंचायत के कामों में भी, चोला के कार्यों में भी हेल्प करते थे, ठीक है। इनकी इज्जत भी बहुत होती थी। ब्राह्मण को दिया जाने वाला जो लैंड था ना, वो एक सभा में, एक सभा पूरी मिल के देती थी कि किसी भी तरीके कि किसी तरह से मैनेज किया जाए। मतलब जो ब्राह्मणों को लैंड दी जाती थी वो इन्हें पूरी एक साथ मतलब ये लोग मिल के असेंबलीज में मिलकर पूरी एक साथ लैंड देते थे उन्हें, ठीक है, ब्राह्मणों को। और ट्रेडर्स भी, सारे व्यापारी भी मिलकर काम करते थे, जिन्हें नागराम कहते हैं। ये इन पैराग्राफ में लिखा हुआ है, ठीक है। Inscription from Uttaramerur and Chingleput district Tamil Nadu provide details of the way in which the Sabha was organise, मतलब पूरी सभा ऑर्गेनाइज करते थे और ब्राह्मण को मतलब ये लैंड देते थे। तो ये सब मिलकर कार्य करते थे, ट्रेडर सारा व्यापार काम मिलकर करते थे। अब ठीक है, अपन ने चैप्टर में पूरे में यही पढ़ा है कि जो हिस्ट्री के चैप्टर्स होते हैं ना बेटा, तो ये बहुत ज़्यादा बड़े होते हैं, तो अपन इसकी एक एक लाइन तो पढ़ नहीं सकते, पर मैंने आपको पूरे पूरे पैराग्राफ में क्या लिखा है इन शॉर्ट फॉर्म में, जितना मुझसे हो सका मैंने आपको शॉर्ट फॉर्म में समझाया है कि न्यू किंग किंग और किंगडम्स कैसे यहाँ पर सेटल हुए हैं, कैसे क्या क्या हुआ है। मैंने आपको पूरा चैप्टर मेरे हिसाब से तो पूरा समझाया है, ठीक है। तो यही इस पूरे चैप्टर में है और यही पूरी इनकी अगर अपन एक एक लाइन भी पढ़ेंगे तो यही है, पर अगर मैं एक एक लाइन पढ़ दी आपकी वीडियो बहुत लंबी हो जाती है और आप भी बोर हो जाते देखते देखते, क्योंकि हिस्ट्री थोड़ा सा बोरिंग सब्जेक्ट है, है ना। तो जब आप क्लास लगेगी ना आपकी, तो मैं आपको बहुत इंटरेस्ट और बहुत इंटरेस्टिंग से इंटरेस्टिंग चैप्टर है, तो मतलब इन इन सारे चैप्टर को मैं बहुत इंटरेस्ट से समझाऊँगी बेटा आपको, ठीक है। अभी तो आप लोगों के लिए जो मैंने आपको समझाया है वो बहुत ईजीएस्ट वे में समझाया है। आई होप आप लोगों को समझ में आया होगा, ठीक है। Thank you class.